अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू our channel. अब हम जो है वो Exercise 1.1 को urdu medium में स्टडी करेंगे। तो अब इसमें इसका जो ये पहला क्वेश्चन है Exercise 1.1 का 10th class, तो इसमें हमने क्या करना है, हमने मुसावातों को मेयारी फॉर्म में लिखना है और प्योर दो दर्जी मुसावात की निशानदेही करनी है। ठीक है, तो पहले तो दो दर्जी मुसावात की हमारे पास शक्ल किस तरह की होती है उसे ज़रा देखते हैं। तो वो हमारे पास दो दर्जी मुसावात वो हमारे पास इस शक्ल में हुआ करेगी, ए एक्स की दो जमा बी एक्स जमा सी बराबर है ज़ीरो के। ठीक है, और जो प्योर दो दर्जी मुसावात है वो हमारे पास किस शक्ल में हुआ करेगी, वो हमारे पास हुआ करेगी ए एक्स की दो जमा सी बराबर है ज़ीरो, यानी उसके अंदर ना एक्स वाली रकम नहीं हुआ करेगी। अगर तो हमारे पास एक्स की दो, एक्स और कांस्टेंट ये तीनों चीज़ें मौजूद हैं तो उसे हम क्या कहा करेंगे कि वो दो दर्जी मुसावात है। अगर सिर्फ एक्स की दो है और साथ कांस्टेंट रकम है और एक्स वाली रकम मौजूद नहीं है तो उसे हम क्या कहा करेंगे कि वो प्योर दो दर्जी मुसावात है। ठीक है, तो हमने इन तमाम सवालात को हल करके चेक करना है कि कौन कौन सी इसमें से दो दर्जी मुसावातें हैं और कौन कौन सी इनमें से प्योर दो दर्जी मुसावातें हैं। ठीक है, तो जैसे हम पहले सवाल को देखते हैं, तो पहले सवाल में हमारे पास अब क्या है कि x जमा सात इंटू एक्स नफ़ी तीन बराबर है नफ़ी सात। तो इधर हमने करना है क्या, सीधा सीधा हमने इसको ज़रब दे देनी है। ठीक है, ज़रब देंगे तो हमारे पास क्या बन जाएगा, x की दो नफ़ी तीन एक्स जमा सात एक्स और नफ़ी सात तिया इक्कीस बराबर है नफ़ी सात। अब यहाँ पर x की दो है, ये x वालियों को जो है हम क्या करेंगे, इन दोनों को मज़ीद हल कर लेंगे और उसके बाद इस रकम को उठा के हम मुसावात की इस तरफ ले आएंगे। तो वो हमारे पास क्या हो गया, x की दो, इन दोनों को हल करेंगे तो हमारे पास नफ़ी तीन एक्स और जमा सात एक्स किसके बराबर आया, जमा चार एक्स के, और नफ़ी इक्कीस और ये नफ़ी सात इधर आके क्या हो गया, जमा का सात बराबर है ज़ीरो। ठीक है, तो अब अब हमने क्या करना है, अब हमने इन दोनों को मज़ीद हल कर लेना है। ठीक है, तो हमारे पास ये बन जाएगा x की दो जमा चार एक्स और ये नफ़ी चौदह बराबर है ज़ीरो के। तो यहाँ आप देख सकते हैं हमारे पास x की दो की रकम भी मौजूद है, x वाली भी मौजूद है और कांस्टेंट भी मौजूद है। तो ये हमारे पास कौन सी मुसावात बनी जी, ये हमारे पास बनी दो दर्जी मुसावात। लिहाजा ये दो दर्जी मुसावात है, तो ये हम लिख देंगे। ठीक है, अगले सवाल की तरफ चलते हैं। सवाल नंबर सवाल नंबर दो, सॉरी इसी सवाल का जो दूसरा जुज़ है उसकी तरफ चलते हैं। तो उसमें हमारे पास क्या दिया हुआ है, इसमें हमारे पास दिया हुआ है जी एक्स की दो जमा चार बटा तीन नफ़ी एक्स बटा सात बराबर है एक के। इसमें भी हमने क्या करना है, नीचे वाले का ज़ुज़ाफ़ ले लेना है, ज़ुज़ाफ़ या एलसीएम। उसे उसमें हमारे पास क्या आ जाएगा जी, सात या इक्कीस, ये सात इधर ऊपर जाके ज़रब खा जाएगा और ये तीन इधर ऊपर जाके ज़रब खा जाएगा। इन्हें ज़रब देंगे तो ये सात एक्स की दो जमा सात चौक अट्ठाईस, तीन एक्स से ज़रब खा के नफ़ी तीन एक्स बराबर है एक के। तो अब अब इसमें हमने नेक्स्ट पे क्या करना है, नेक्स्ट हमने जनाब ये इक्कीस को इधर ले जाके एक से ज़रब दे देनी है और इसको हल कर लेना है। तो ये हमारे पास क्या बन गया, ये हमारे पास बन गया सात एक्स की दो जमा सॉरी इसको तरतीब से लिख लेते हैं, नफ़ी तीन एक्स जमा अट्ठाईस बराबर है इक्कीस, उधर जाके इक्कीस कम इक्कीस आ गया। तो ये सात एक्स की दो नफ़ी तीन एक्स अट्ठाईस और ये जमा अट्ठाईस और माइनस का इक्कीस, ये जमा का इक्कीस इधर आके माइनस का इक्कीस हो गया बराबर है ज़ीरो। और ये हमारे पास बन गया सात एक्स की दो नफ़ी तीन एक्स और अट्ठाईस में से इक्कीस गया, हमारे पास क्या बचा सात जमा सात बराबर है ज़ीरो के। ठीक है जी, तो ये हमारे पास आ गया सात एक्स की दो नफ़ी तीन एक्स जमा सात बराबर है ज़ीरो। तो अगले सवाल की तरफ चलते हैं, सवाल नंबर तीन। इसमें क्या दिया हुआ है जी, इसमें दिया हुआ है एक्स बटा एक्स जमा एक जमा एक्स जमा एक बटा एक्स बराबर है छः। तो इसमें भी हमने क्या करना है, सबसे पहले ज़ुज़ाफ़ ले लेना है जी। ज़ुज़ाफ़ लेंगे तो हमारे पास इन दोनों को ज़रब दे देंगे सीधा सीधा, तो वो हो जाएगा एक्स की दो जमा एक्स। अब ये इधर ज़रब खा जाएगा, ठीक है, एक्स एक्स से ज़रब खा जाएगा और ये इधर इस तरफ ज़रब खाता है, जैसे चिल्ले पाई शायद क्या करते होते थे हैं। एक्स एक्स से ज़रब खा के हमारे पास क्या हो गया, एक्स की दो जमा एक्स जमा एक, एक्स जमा एक से ज़रब खा के हमारे पास क्या बन गया, एक्स जमा एक कुल का मुरब्बा बराबर है छः वैसे का वैसे। अच्छा भाई, अब हमने इसका मुरब्बा हमने किस तरीके से खोलना है, वो हम खोलेंगे जनाब हमारे पास जो फार्मूला था कि ए जमा बी का मुरब्बा, तो ये फार्मूला हमारे पास क्या हुआ करता था, ये होता था ए की दो जमा बी की दो जमा दो ए बी। तो ये फार्मूला हम एक्स जमा एक के मुरब्बे पे लगा के इसको खोल लेंगे, ठीक है जी। तो ये हमारे पास हो गया एक्स की दो वैसे का वैसे रहा, एक्स की दो जमा एक्स की दो जमा एक जमा दो एक्स बराबर है, ये देखें ना ए की दो एक्स जो है वो ए हो गया, एक्स की दो जमा एक का मुरब्बा एक जमा दो ए बी दो एक और एक्स दो एक्स, ठीक है। और ये एक्स की दो जमा एक्स उधर जाके हमारे पास ये क्या होगा जी, इसको हमने इधर ले जाके ज़रब दे देना है, ठीक है। तो ये हमारे पास आ गया छः एक्स की दो जमा छः एक्स, ठीक है। छः एक्स की थोड़ी सी जगह बना लेते हैं, हैं? लाइन थोड़ी सी हम आगे ले जाते हैं, ठीक है, जमा छः एक्स, छः एक्स की दो जमा छः एक्स, ये कैसे आया, ये इधर जाके ज़रब खा गया। अच्छा, अब एक्स की दो और एक्स की दो हमारे पास क्या हो गया, दो एक्स की दो, ठीक है। और उसके बाद एक लिखना चाहिए था, लेकिन हम तरतीब ठीक करते हैं जी, आ, या इन्हें डायरेक्ट तमाम रकमों को उस तरफ ले जाते हैं, ठीक है, एक स्टेप बच जाएगा। तो ये ये तमाम रकमें हम क्या करते हैं, उठा के इन्हें हम मुसावात की दूसरी जानिब ले जाते हैं, ठीक है। इन तमाम रकमों को उठा के दूसरी तरफ ले जाते हैं, तो ये हमारे पास हो जाएगा ज़ीरो बराबर है छः एक्स की दो और एक्स की दो एक्स की दो, दो एक्स की दो हो गया था, वो इधर आके माइनस हुआ तो हमारे पास माइनस दो एक्स की दो हो गया। यहाँ पर एक्स की दो और एक्स की दो इकट्ठा करके दो एक्स की दो हो चुका था, ठीक है। अच्छा, जमा छः एक्स और ये दो एक्स इधर जाके माइनस दो एक्स हो गया और जमा एक इधर आके माइनस का एक हो गया, तो हमारे पास बन गया चार एक्स की दो जमा चार एक्स नफ़ी एक बराबर है ज़ीरो के। तो <clears throat> ये भी आप देख सकते हैं कि हमारे पास मुसावात इसमें भी ए एक्स की दो जमा बी एक्स जमा सी है, तो ये भी हमारे पास कौन सी मुसावात बनी है जी, दो दर्जी मुसावात। ये भी हमारे पास क्या है, एक दो दर्जी मुसावात ही बनी है, ठीक है। अब मज़ीद जगह बनाते हैं जी, अगले सफ़े पर चलते हैं।
तो ये हो गया जी। अब आते हैं अगले सवाल की तरफ। अगला सवाल हमारे पास क्या है, question number three, sorry question number four, चौथा सवाल। तो उसमें हमारे पास क्या दिया हुआ है जी, उसमें दिया हुआ है x जमा चार बटा x नफ़ी दो और नफ़ी x नफ़ी दो बटा x जमा चार बराबर है ज़ीरो, ठीक है। तो <clears throat> अब इसको हल करेंगे, इसका भी इसी तरीके से पहले ज़वाब कर लेते हैं। तो वो हमारे पास क्या बन जाएगा, x और x, x की दो नफ़ी दो एक्स, ये x इधर जाके ज़रब खाएगा तो x की दो आ गया जमा चार एक्स। उसी तरीके से ये इधर ज़रब खा रहा है और ये इधर ज़रब खाना है। और नफ़ी, अब इस केस में हमारे पास x नफ़ी दो एक्स नफ़ी दो है तो x नफ़ी दो कुल का मुरब्बा हो गया और ये जमा का चार उधर जाके माइनस का चार हो गया, ठीक है। अच्छा, अब हमने क्या करना है जी, ये वाली रकम इसी तरह ही रहने देते हैं, इसको उधर जाके ज़रब दे देंगे। खैर x की दो जमा चार एक्स नफ़ी x की दो जमा दो दूनी चार नफ़ी चार एक्स। अब ये हमने किस तरीके से हल किया है, ये हमने खोला है a नफ़ी बी का मुरब्बा, तो वो हमारे पास क्या बन गया, a की दो जमा b की दो नफ़ी दो ए बी, ठीक है, ये बराबर हो गया। अच्छा, ये हमने एक्सपेंड कर दिया और इस रकम को हम जाके उधर नफ़ी चार से ज़रब दे देंगे तो ये नफ़ी चार एक्स की दो हो जाएगा और जमा आठ एक्स हो जाएगा। नफ़ी चार एक्स की दो से ज़रब खा के नफ़ी चार एक्स की दो हो गया और नफ़ी नफ़ी जमा हो गया, चार दूनी आठ एक्स, ठीक है। तो ये हमारे पास बन गया x की दो जमा चार एक्स, नफ़ी अंदर चला गया तो नफ़ी एक्स की दो नफ़ी चार जमा चार एक्स, ठीक है, बराबर है नफ़ी चार एक्स की दो और जमा आठ एक्स, ठीक है। थोड़ी सी स्पेस क्रिएट करते हैं। तो ये हमारे पास क्या हो गया, x की दो और x की दो ये आपस में कैंसिल आउट हो गया, जमा नफ़ी जमा चार एक्स और जमा चार एक्स, ये अब हमारे पास क्या हो गया, आठ एक्स बराबर है नफ़ी चार एक्स की दो जमा आठ एक्स, और ये नफ़ी चार जो है ये भी हमारे पास यहाँ मौजूद है, तो चलें इसको भी लिख देते हैं। <clears throat> अब ये सारी रकमें हम उठा के मसावात की इस तरफ ले आएंगे तो ये हमारे पास बन जाएगा ज़ीरो बराबर है नफ़ी चार एक्स की दो जमा आठ एक्स नफ़ी आठ एक्स और ये नफ़ी चार इधर आके जमा का चार हो गया, ज़ीरो बराबर हो गया नफ़ी चार एक्स की दो जमा चार बराबर ज़ीरो, क्योंकि ये दोनों आपस में कट के जमा आठ और नफ़ी आठ। ठीक है, अब इसकी अलामतें सीधी कर लें, ये माइनस चार एक्स की दो है, ये आ, ये आपस में कट के, और ये जमा का चार है तो माइनस से मल्टीप्लाई कर दें पूरी मसावात को तो हमारे पास बन जाएगा, आ, या सारा कुछ उठा के दूसरी तरफ ले आए मसावात की, चार एक्स की दो नफ़ी चार बराबर है ज़ीरो, चार लेके कॉमन लिया, चार कॉमन ले लिया तो एक्स की दो माइनस एक बराबर है ज़ीरो, चार उधर ले जाके ख़त्म कर देंगे। अच्छा ये ना उधर जाके तकसीम नहीं हुआ करता, असल में ये मैथ का कानून है कि ए डॉट बी अगर बराबर है ज़ीरो के होना, यानी दो रकमों को ज़रब दे रहे हैं जवाब ज़ीरो आ रहा है, तो या तो उनमें से पहली रकम ज़ीरो होती है या दूसरी रकम जब वो ज़ीरो होती है, दोनों में से कोई एक ज़ीरो होती है। अब ये चार तो ज़ीरो है नहीं, तो ज़ाहिर बात है एक्स की दो नफ़ी एक बराबर है ज़ीरो के। अब ये जो हमारे पास मुसावात बनी है इसमें आप देख सकते हैं कि हमारे पास एक्स है, एक्स की दो है, अकेली टर्म है, लेकिन एक्स वाली रकम मौजूद नहीं है। तो ये हमारे पास क्या है, ये हमारे पास बनी है प्योर दो दर्जी मुसावात, क्योंकि इसके अंदर हमारे पास अकेली एक्स वाली टर्म मौजूद नहीं है। पिछली वाली टर्म में हमारे पास एक्स की दो भी थी, एक्स भी थी और अकेली टर्म भी मौजूद थी, लेकिन इसके अंदर हमारे पास एक्स की दो है, एक्स वाली नहीं है, इसलिए ये हमारे पास क्या है, प्योर दो दर्जी मुसावात है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं जी, और जगह क्रिएट करते हैं, क्या पता हमें नेक्स्ट पेज पे ना ही जाना पड़े। ठीक है जी, तो क्वेश्चन नंबर फाइव इस पे आते हैं। इसमें क्या दिया हुआ है, इसमें हमारे पास है कि जी x जमा तीन बटा x जमा चार नफ़ी x नफ़ी पाँच बटा x बराबर है एक। इसको हल करेंगे, सेम वही तरीका कार है हमारे पास कि पहले ज़ाफ़ ले लेंगे तो नीचे वालों को आपस में ज़रब दे देंगे तो वो आ जाएगा x की दो जमा चार एक्स, उसके बाद इसको इससे ज़रब दे देंगे, इसको इससे ज़रब दे देंगे, तो ये आ गया x की दो जमा तीन एक्स, इसको इससे ज़रब देंगे तो जस्ट इसको पहले लिख लेते हैं x जमा चार एक्स नफ़ी पाँच बराबर है एक। ठीक है, अच्छा अब ये हमारे पास क्या बन गया कि ये हमारे पास बन गया x की दो जमा तीन एक्स माइनस ये हो गया x square minus five x plus four x और माइनस ट्वेंटी over x square plus four x equals to one. अच्छा, अब माइनस को अंदर भी ले जाएंगे, इसको थोड़ा सा सॉल्व भी कर देंगे साथ ही, तो ये हमारे पास बन जाएगा x की दो जमा तीन एक्स नफ़ी x की दो, माइनस अंदर चला गया, और ये माइनस पाँच एक्स और जमा चार एक्स हमारे पास माइनस एक्स आया था तो माइनस माइनस प्लस एक्स हो गया, ठीक है। उसके बाद हम क्या करेंगे, उसके बाद हमने जनाब माइनस को इससे माइनस ट्वेंटी से मल्टीप्लाई किया तो ये हमारे पास प्लस ट्वेंटी हो गया इक्वल टू, ये सारी नीचे वाली टर्म हमने उठा के द वर्ल्ड से मल्टीप्लाई कर दी तो हमारे पास आ गया एक्स स्क्वायर एक्स स्क्वायर हाँ x square plus four x, ठीक है। तो अब इसे मजीद सॉल्व करेंगे तो एक्स स्क्वायर और एक्स स्क्वायर ये आपस में कैंसिल आउट हो गए, और प्लस थ्री एक्स और एक्स ये हमारे पास फोर एक्स आ गया, और plus twenty equal to x square plus four x. तो ये सारा कुछ हम उठा के इक्वेशन की दूसरी साइड ले आएंगे तो हमारे पास यहाँ पर जीरो रह गया, zero equal to x square plus four x minus four x और माइनस ट्वेंटी, तो जीरो इक्वल टू हो गया एक्स स्क्वायर, ये आपस में कैंसिल आउट हो गए, minus twenty equals to x square minus twenty equals to zero. तो इसमें भी आप देख सकते हैं एक्स स्क्वायर है, एक्स वाली टर्म मौजूद नहीं है, तो ये भी हमारे पास क्या है, प्योर दो दर्जी मुसावात है, ठीक है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन के लिए यहाँ जगह नहीं है तो हमें नेक्स्ट पेज पे जाना होगा। तो नेक्स्ट पेज पे चलते हैं। तो नेक्स्ट हमारे पास जो सिक्स क्वेश्चन है और लास्ट क्वेश्चन है, तो इसको सॉल्व करते हैं। तो इस क्वेश्चन में हमारे पास क्या दिया हुआ है, इसमें हमारे पास दिया हुआ है जी x plus one over x plus two plus x plus two over x plus three equals to twenty five over twelve.
तो इसके अंदर भी उसी तरीके से हम पहले इज़ाफ़ा ले लेंगे, ठीक है। तो वो हमारे पास क्या बन जाएगा, x plus two into x plus three, और ये x प्लस थ्री इधर x प्लस वन से मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो हमारे पास आ जाएगा x plus one into x plus three plus x plus two into x plus two, ये उसका होल का स्क्वायर हो जाएगा, equals to twenty five over twelve. ऊपर अब हम इन्हें मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारे पास आ जाएगा x square plus three x plus x plus three और प्लस इसका स्क्वायर खोलेंगे ए प्लस बी स्क्वायर वाले फार्मूले से, तो ये हमारे पास क्या बन जाएगा, एक्स की दो जमा चार जमा चार एक्स बटा नीचे वालों को मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारे पास जवाब आ जाएगा एक्स की दो जमा तीन एक्स जमा दो एक्स जमा छः बराबर है पच्चीस बटा बारह। ऊपर वाले को मज़ीद सॉल्व करेंगे तो एक्स की दो और एक्स की दो हमारे पास दो एक्स की दो हो गया जमा तीन एक्स और एक्स चार एक्स, चार एक्स और चार एक्स आठ एक्स हो गया, ठीक है। इसी तरीके से तीन और चार जमा सात हो गया और बटे में हमारे पास एक्स की दो जमा पाँच एक्स जमा छः, और ये किसके बराबर हमारे पास आया, ये हमारे पास इक्वल्स टू पच्चीस बटा बारह के। <coughs> तो बारह को इधर ज़रब दे देंगे और इस सारी रकम को पच्चीस से ज़रब देंगे, तो ये हमारे पास हो जाएगा चौबीस एक्स की दो जमा छियानवे एक्स जमा बारह सौ चौरासी बराबर है पच्चीस एक्स की दो जमा एक सौ पच्चीस एक्स और जमा पच्चीस का डेढ़ सौ। इसको हम एक साइड पर ला के जब सॉल्व करेंगे तो हमारे पास आ गया पच्चीस पच्चीस एक्स की दो माइनस चौबीस एक्स की दो जमा एक सौ पच्चीस एक्स माइनस छियानवे छियानवे एक्स और जमा डेढ़ सौ और नफ़ी चौरासी बराबर है ज़ीरो। तो ये हमारे पास आ गया एक्स की दो जमा एक सौ पच्चीस में से छियानवे गए तो हमारे पास आया उनतीस एक्स और डेढ़ सौ में से चौरासी गए तो हमारे पास आया जमा छियासठ बराबर है ज़ीरो के। तो इन तमाम क्वेश्चन में हमने करना क्या था, ज़्यादातर में हमने क्या किया, पहले हमने ज़ाफ़कल लिया, नीचे वाले दोनों को हमने मल्टीप्लाई कर दिया, ठीक है, वो ज़ाफ़कल आ गया। उसके बाद इस रकम को हमने ज़रब देनी है, हम पेन चेंज कर लेते हैं, इस रकम को हमने ज़रब देनी है इससे और इस रकम को ज़रब देनी है इससे, तो ये इन दोनों का मल्टीप्लाई आ गया, ये इसका हासिल ज़रब आ गया, नीचे वालों को ज़रब दे दी। जब हमारे पास इक्वेशन सिंप्लीफाई होकर इस फॉर्म में आ जाएगी तो हमने क्या करना है, हमने इसको उठा के इससे ज़रब दे देनी है और इसको उठा के इससे ज़रब दे देनी है। जो रकमें बनेंगी उनमें से एक्स की दो वाले अलहदा कर लिए, एक्स वाले अलहदा कर लिए और कांस्टेंट अलहदा कर लिए, उन्हें हमने हल किया तो हमारे पास इस शक्ल में आ गया। और ये अब हमारे पास कौन सी मसावात बनी है, इसमें भी चूंकि एक्स की दो भी मौजूद है, <coughs> एक्स की दो भी मौजूद है, एक्स भी मौजूद है और कांस्टेंट टर्म भी मौजूद है, तो ये हमारे पास कौन सी बनी है, ये दो दर्जी मसावात है, दो दर्जी मसावात है, प्योर दो दर्जी मसावात ये नहीं है। तो आज के लेक्चर में हमने दस इशारिया सॉरी एक इशारिया एक मशक का पहला सवाल हल किया। इंशाल्लाह नेक्स्ट लेक्चर में हम ये पूरा सिलेबस जो है इसे कवर करेंगे इस चैनल पे। शुक्रिया।